नमस्कार दोस्तों आशा है आप सब अपने अपने घरों में सुरक्षित हैं स्वस्थ हैं और सुखी हैं अगर बाहर निकलना पड़े और वो भी सिर्फ अगर कोई बहुत जरूरी काम हो तो तो मास्क पहन कर जाना अब यह नियम है हमारे प्रधान मंत्री जी ने भी कहा है कि अपने घर में ही अपना मास्क बना लीजिए और उससे पहन कर बाहर निकले और यह क्यों क्योंकि वो जो सर्जिकल मास्क है एन 95 वो हम बचा कर रखें अपने हस्पतार के स्टाफ के लिए डॉक्टर्स नर्सेस वहां के कर्मचारी क्योंकि उन्हें इनकी बहुत जरूरत है तो हम अपने अपने घरों में अपने लिए एक मास्क बना लें आपके पास कोई साड़ी कोई दुपट्टा कोई स्कार्फ कोई बड़ा रुमाल होगा तो आप उससे आराम से बना सकते हैं मेरे पास यह कपड़ा था जो मुझे मिल गया तो मैंने इससे अपना मास्क बनान की सोची इसे मैं इस तरह फोल्ड कर रही हूं यह लीजे और इस कोने से अब मैं ऐसे टे कर देती हूं अंदर की तरफ कि यूँ फिर से फिर से और एक बार फिर और अब इसको मैं बान कर अपना मास्क बना लोगे यह जिए अपना देश अपना मास्क नमस्कार दोस्तों आशा है आप सब अपने अपने घरों में सुरक्षित हैं स्वस्त हैं और सुखी हैं अगर बाहर निकलना पड़े और वो भी सिर्फ अगर कोई बहुत जरूरी काम हो तो तो मास्क पहन कर जाना अब यह नियम हैं हमारे प्रधान मंत्री जी ने भी कहा है कि अपने घर में ही अपना मास्क बना लीजिए और उससे पहन कर बाहर निकले और यह क्यों क्योंकि वो जो सर्चिकल मास्क हैं एन 95 वो हम बचा कर रखें अपने हस्पताल के स्टाफ के लिए डॉक्टर्स नर्सेज वहां की कर्मच क्योंकि उन्हें इनकी बहुत जरूरत है तो हम अपने अपने घरों में अपने लीए एक मास्क बना लें आपके पास कोई साड़ी कोई दुपट्टा कोई स्कार्फ कोई बड़ा रुमाल होगा तो आप उससे आराम से बना सकते हैं मेरे पास यह कपड़ा था जो मुझे मि और इस कोने से अब मैं ऐसे तै कर देती हूं अंदर की तरफ